उत्तर प्रदेश के गन्ना किसानों के लिए सरकार की तरफ से खुश ख़वरी आई है सरकार अब प्रदेश के सभी गन्ना किसानों को चीनी मिलो में शेर होल्डर्स होने का प्रमान पत्र देगी इतना ही नहीं सरकार की तरफ से सभी गंगा किसानों को आधार काट की तरज पर 14 अंकों का एक ग्रोवर कोड देगी इससे गंगो के फ़र्जी खरीद पर रोक लगेगी प्रदेश में लगबग 45 लाग गन्ना अपुर्ती किसानों को यूनिक ग्रोवर कोड विक्सित करके आवंटित किया गया है इसमें बिचॉलियों वा गन्ना माफियाओं का सफाया होगा टो है उसका उससे लेना है यह सारी चीजें यूनिक गोर के गया किसान को पता होगा इसलिए यह जिसमें हैं बहुत से लोग जो गन्ने की फरजी रसील बनाके और यह करते थे अब उसमें किसी प्रतार की कोई धांगले राजी की जगे कहीं उसको नहीं मिल सकती ना इसमें को आधार काईड़ की तरज पर हमने चोधे दिजित का एक यूनित तेड बनाया है जिसमें गाउं जमीन और इस तरह का उसका कितना गन्ना है कितना यह है यह सारा उसमें होगा यह किसी भी प्रकार का कहीं भी यह भी कोई गवरी कहीं आसन का भी करता है मालो कोई व्यक्ति क्योंको जालशाजी चल रही है कोई व्यक्ति यह कि उसमें भी जड़बरी करता है जैसे मालो मैंने बताया भी कोई जमीन इसमें दो ही कर रहे है वह कहीं जड़ा फिरी कर दिए तो तुरंत हम हों यूनिक जड़व कोई से ये कर्फर्म करे सकते है राजय सुविभाद से एक इसके एक्चल जमीन कितनी है इसलिए ये यूनिक कोड के द्वारा जो हमने आधार कोड की तर्ज पहे 14 विजिट का यूनिक कोड बनाया है इसमें किसी प्रकार की कोई आसन का गरवडी की नहीं हो सकती हो दरसल योगे आधितनात की सरकार 2.0 के सभी मंतरी अपने विभागों के 100 दिन पूरे होने पर किये गए कामों की जानकारी दे रहे हैं शुकरवार को लोग भवन में प्रदेश के चीनी उद्ध्योक एवं गन्ना विकास मंदरी लक्षमिनारायन चौधरी ने प्रस कॉन्फरेंस करके कहा कि किसानों को 8,000 करोड के गन्ना मूल्य भुक्तान का लक्ष रखा गया था जिसको लेकर प्रदेश के गन्ना किसानों को 12,530 करोड का भुक्तान किया गया ये भुक्तान नर्धारित लक्ष के लगबग 55 प्रतिशत से अधिक है वर्दमान सरकार के मातर पांच वर्षों के कारेकाल में रिकॉर्ड एक लाग चुहेतर हजार 686 करोड से अधिक का भुगतान हुआ है सौदिन का जो हमारा लक्ष था गन्या भुगतान का हमने 8000 करोड रुपे का लक्ष रखा था कि सौदिन में जो और तक भुगतान हुआ इसमें हम 8000 करोड रुपे का भुगतान करेंगे इसके दिपीत हमने सौदिन में 12530 करोड रुपे का भुगतान करके 55 लक्ष से अधिक भुगतान हमने किया है किसानों का पिछले पाक साल में यही मैं यही कहूँ मंतरी लक्षमी नारायन चौदरी ने कहा कि पहली बार सरकार ऐसे किसानों को स्वामित तो हूने का हैसास कराएगी 50.101 लाख गन्ना किसानों को शेर प्रमान पत्र दिये जाएंगे इसका शुभारम मुख्यमंतरी योग्यादितनाथ इसी माह करेंगे किछले 50 साल से शेर सर्टिफिकेट इनके पास नहीं है कभी से पूरे किसानों का डेटा रेकॉर्ड उनके पिता जी दादा जी परदादा का जिपना था उसको फोत हो गए तो उनको मुख्यमंतरी जी द्वारा उदखातन किया गया उसमें सबका डिजिटरलाइज किया गया डेटा और वो प्रमानपत्र माननी जैसे मंतरी जी ने बताए माननी मुख्यमंतरी उसका वितरन करेंगे तो किसानों को भी अपसा से जागा कि उनका अंश प्रमानपत्र उनके पास है लक्षमे नारायन चौधरी गन्ना विकास मंतरी वही किसानों को हुए भुक्तान के बारे में मंतरी ने कहा बजाज गुरूप के चीनी मिलो ने हर वर्ष करीब 36 प्रतिशत गन्ने का भुक्तान कर दिया है बाके दन का भुक्तान सरकार कराईगी अगले पेराई सतर के पहले सभी किसानों को 70 प्रतिशत भुक्तान होगा किसानों के उतुपादन लागत में कमी लाने वो परियावरेंस अन्रक्षन के लिए एक लाग दससार हेक्टेर गन्ना श्वेतर फल में तरल नैनो जूरिया का छड़काव कराई गया है इतनी सुगर मिल हैं प्राइवेट की बात कर रहा हूं प्राइवेट मिल हैं लेकिन उत्तर प्रदेश का जो किसान गन्ना देता है वो सरकार पर भरोशा करके देता है अभी NPA में उनकी मिल गई है अभी ACLT में तो नहीं गई लेकिन आप मिश्चिंत रहिए किसी भी किसान का एक पैसा नहीं मारा जा सकता एक एक पाई का भुगतान होगा बजाज मिल अब तक लगबद 36% भुगतान इस साल के सीजन का कर चुकी है 36% भुगतान उनकी चोबह मिल हैं उनकी सब का 36% की टोटल भुगतान हुआ है वहीं प्रदेश के किसानों की आए बढ़ाने के लिए नौ सूत्रिय कारेकरम लागू किये जा रहे हैं जिन में गन्ने की उतपादक्ता बढ़ाने और उतपादन लागत घटाने के साथ किसानों की आए दोगुनी करने का लक्ष है प्रसेक्षन के माध्यम से वैग्यानिक सस्तियों को किसानों तक पहुँचाना गन्ना विपणन और गन्ना मूल्य भुकतान तुरिद गन्ना ढुलाई के लिए यातायात की वेवस्ता सुध्रिडी करण, प्रियावरण सुरक्षा गन्ना शोध वा परंपरागत खेती का बढढ़ावा देने जैसे काले करम शामिल है बंजब केस्ट्री टीवी के लिए लखनों से अनिल सैनी की रिपोर्ट